कर दोस्तों को बहुत बहुत सब्सक्राइब करने वाला हूं और वैसे दोस्तों अगर हम प्राइस की बात करने तो इस फोन का दोस्तों मैं आपको फोन का कंप्रेजन डेडमी नोट 5 प्रो से करके बताऊंगा जो कि 14,999 रुपए के कम कीमत के होने के बाब जुद भी आप देखेंगे कि इन दोनों फोन की स्पेसिफिकिशन को कंपर किया दा सकता है चलिए दोस्तों देखते हैं कौन सा फोन आपके दोस्तों में कोईल कॉम स्नेप ड्रेगन 450 प्रोसेसर दिया गया है इसके लाब फोन में 4gv रैम और 64gv स्टोरेज दी गई है वहीं फोन की स्टोरेज को आप माइक्रोस्टी कार्ट के जरीए 256 जीवी तक बढ़ा सकते हैं इसी के साथ सामसांग एलक्सी A6 डूल सिम को सप आप करता है फोन 4g LTE को सपोर्ट करता है वहीं वें बैटरी बैकप की बात करें तो 3,500 mh की दी गई है अप दोस्तों आई की बात करते हैं दोस्तों फोटोग्राफिक लिए फोन में 16 megapixel का और 5 megapixel का डू़ल रियर पाइप दिया गया है इसका पर षप 1.7 और F1.9 है साथ ही सेलफी के सौकिनों के लिए इसमें फ्रेंट में LED फ्लैस के साथ 24 मेगा पिक्षल का कैमरा दिया गया है दोस्तों बस यह थी समसिंग गलक्सी A6 के स्पेस्पिकेशन वहीं दोस्तों गलक्सी A6 की कीमत की बात कर रहे तो गलक्सी A6 की कीमत 25,990 रुपए है फोन में प्रोसेसर की बात कर रहे तो इसमें बात कर रहे तो उसमें 4,21 يम Watts के बातरी मिलती है इसके आप फोन Android 7.0 Nougat पर चलता है वही फोन में आपको fingerprint sensor और face unlock feature भी मिलता है अब आई ये Redmi Note 5 Pro के कीमत के बार में जानते हैं यहाँ पर Redmi Note 5 Pro भी आपको दो variant में देखने को मिलेगा इसमें Redmi Note 5 Pro के 4GB RAM और 64GB Storage variant की कीमत 14,999 रुपए है और 6GB RAM और 64GB Storage variant की कीमत 16,999 रुपए है दोस्तों आई देखते हैं इन दोनों फोन को compare करने पर क्या रियल निगला है दोस्तों कर कुछ चीजें जैसे camera और infinity display को छोड़ दिया जाए सामतें Galaxy A6 Plus में कुछ खास ऐसा नहीं है हलाकि camera और display के मामले में यह phone आपको जरू पसंद आ सकता है क्योंकि इसमें आपको 6 inch का Super AMOLED डिस्पले दिया गया है वही camera भी photographic के लिए 16 megapixel और 5 megapixel का dual rear camera setup है और front के लिए 24 megapixel का camera दिया गया है तो selfie के सौखीन इसे पसंद कर सकते हैं वहीं सैमसिंग ने इस phone को जिस कीमत में paste किया है वो दोस्तों Xiaomi, Nokia और Honor जैसे brand को टकर देने के लिए कुछ ज़्यादा ही है और दोस्तों यह जो मैंने आपको brands बता हैं यह वो brands है जो कम कीमत में कई features के साथ market में phone paste कर रही है अगर आप photography के सौख रखते हैं तो आज आपके लिए Galaxy A6 बेटर रहेगा और वैसे Redmi Note 5 Pro वैसे भी एक बढ़िया option है दोस्तों अब आप मुझे बताईए आपको दोनों में से कौन सा phone पसंद आया है और दोनों ही phones में आपको कौन से कमी नजर आई और दोस्तों इस वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरू पुछेगा दोस्तों अमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो को लाइक एंड सेर करते रहेए ऐसी ही टेक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा नमस्कार दोस्तों जया हिन